Hello friends, welcome to Mamma's World. So friends, आज मैं आपको बताऊंगी कि हमें बच्चों को डायपर पहनाना चाहिए या नहीं पहनाना चाहिए, और अगर हम बच्चों को डायपर पहनाते हैं तो हमें उस उनके लिए कैसे डायपर का यूज़ करना चाहिए, हमें बच्चों को डायपर पहनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सब मैं आज आपको इस video में बताऊंगी। नॉर्मली जो वन मंथ के बेबी होते हैं उनकी जो स्किन होती है वो बहुत ही सेंसिटिव रहती है। सो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप वन मंथ के बेबी के लिए सिर्फ नेपी का यूज़ करें जो कॉटन की हो, उन्हें डायपर ना पहनाएं, उन्हें सिर्फ नाइट में डायपर पहनाएं। लेकिन आप अगर अकेले रहते हैं, आपकी फैमिली के साथ नहीं रहते हैं, तो आपको घर का और भी बहुत सा वर्क होता है। इस कंडीशन में अगर आप दिन में भी बेबी को डायपर पहनाएं तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि बेबी को कोई नुकसान ना हो। फर्स्ट थिंग, आपको ये ध्यान रखना चाहिए, आप जो आपके बच्चों के लिए डायपर यूज़ कर रहे हैं वो अच्छी कंपनी का डायपर। नॉर्मली मार्केट में बहुत सारे डायपर अवेलेबल हैं, कुछ डायपर की क्वालिटी बहुत ही पुअर होती है। अगर आप उनको आपके बेबी के लिए यूज़ करेंगे तो बेबी की स्किन पे बहुत सारे इन्फेक्शन हो सकते हैं, बेबी को डायपर पहनने से रेसेस हो सकते हैं। तो आप इस बात का अच्छे से ध्यान रखें कि जब आप आपके बेबी को डायपर पहनाएं, उनके लिए डायपर परचेज़ करें तो वो अच्छी कंपनी का यूज़ करें। मेरे भी ट्विंस बेबीज़ हैं। बच्चा देखा आपने, छोटे बच्चे बहुत सुसु करते हैं। अगर एक बच्चा हो तो हम बार बार उनका नेपी चेंज कर सकते हैं, लेकिन दो दो बच्चे इस कंडीशन में मैंने उन्हें दिन में भी डायपर पहनाया और नाइट में भी। मैं उनके लिए नॉर्मली मैमी पोको पैंट्स यूज़ करती हूँ और मुझे वो डायपर बहुत अच्छा लगा। आप भी चाहें आपके बच्चों के लिए किसी भी कंपनी का डायपर यूज़ करें, लेकिन उसकी वो क्वालिटी वाइज अच्छा होना चाहिए, इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। अब सेकेंड थिंग, आप जब आपके बेबी को डायपर पहनाएं तो उसे हर दो घंटे में चेक करें, हर दो तीन घंटे में उसे चेक करें कि वो फुल तो नहीं हो गया है, वो जो डायपर आपने बेबी को पहना रखा है वो पूरा भरा तो नहीं गया है। आप इस बात का अच्छे से ध्यान रखें। और अगर बेबी का डायपर पूरी तरह फुल हो चुका है तो आप उसे चेंज कर दीजिए, अदरवाइज़ उसे पहने रहने दीजिए। और जब भी आप आपके बेबी का डायपर चेंज करते हैं तो दूसरा डायपर पहनाने के पहले डायपर वाली जगह को पाँच मिनट थोड़ी देर खुला रहने दीजिए, उस पर थोड़ी हवा लगने दीजिए, उस जगह को सूख जाने दीजिए, जिससे कि बेबी को भी अच्छा फील होगा। और दूसरा डायपर पहनाने के पहले बेबी की स्किन पर कोकोनट ऑयल लगा दीजिए, क्योंकि वो बेबी के स्किन के लिए अच्छा रहेगा और इससे बेबी को डायपर पहनने की वजह से रेसेस भी नहीं होंगे। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप आपके बेबी का डायपर चेंज कर रहे हैं तो उसे पाँच मिनट खुला रहने दीजिए और दूसरा डायपर पहनाने के पहले उस पर कोकोनट ऑयल ज़रूर अप्लाई करें।
वैसे मार्केट में बहुत सारी रेसेस क्रीम भी मिलती है बच्चों को लगाने के लिए, लेकिन अगर आप वो परचेस नहीं करते हैं तो उससे भी अच्छी चीज़ है कोकोनट ऑयल, आप उसका ज़रूर यूज़ करें। ये डायपर की वजह से आपके बेबी की स्किन पर रैसेस नहीं होने देगा। और अगर आपके बेबी की स्किन पर रैसेस हो रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जब तक वो रैसेस ठीक नहीं हो जाते हैं, आप आपके बेबी को डायपर बिल्कुल ना पहनाएँ। उस रैसेस को पहले ठीक होने दीजिए और उस रैसेस वाली जगह पर बच्चे को दिन में चार पाँच बार कोकोनट ऑयल ज़रूर लगाएँ, नारियल का तेल ज़रूर अप्लाई करें, इससे बेबी को बहुत जल्द ही आराम मिलेगा। एक चीज़ और है जो कि बेबी को डायपर पहनाते समय आपको ध्यान रखना चाहिए, डायपर की साइज़। आपको पता होगा कि मार्केट में हर साइज़ के डायपर अवेलेबल होते हैं, तो आप जब भी आपके बेबी के लिए डायपर परचेज़ करें तो उस साइज़ का ज़रूर ध्यान रखें। जैसे कि जो वन मंथ का बेबी होता है उन्हें एन साइज़ के डायपर आते हैं, बच्चे जब थोड़े बड़े होते हैं तो उन्हें एस साइज़ के, फिर एम साइज़ के, ऐसे ऐसे उनकी साइज़ बढ़ती जाती है। इस तरह आप आपके बच्चे की साइज़ के अकॉर्डिंग ही कि उन्हें किस साइज़ का डायपर फिट हो रहा है, उन्हें किस साइज़ के डायपर में कंफर्ट फील हो रहा है, उस साइज़ के अकॉर्डिंग ही आप डायपर को परचेज़ करें। और कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो अपने बेबी को डायपर नहीं पहनाते, तो उन्हें मैं सजेस्ट करूँगी कि आप नाइट में अपने बेबी को डायपर ज़रूर पहनाएँ, क्योंकि नाइट में बच्चा जब सुसु करता है तो हम भी सोते रहते हैं, हमें ध्यान नहीं रहता है और वो गीले में पड़ा रहता है बच्चा, और गीले में रहने की वजह से उसे सर्दी जुकाम हो सकता है, बहुत सारे इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो नाइट में आप डायपर का यूज़ ज़रूर करें। और डॉक्टर भी हमें डायपर पहनाने के लिए बच्चों को मना नहीं करते हैं, डॉक्टर भी इसे अच्छा बताते हैं। सो फ्रेंड्स, आप बच्चों को डायपर दिन में और नाइट में ज़रूर पहनाएं, लेकिन ये कुछ बातें जो मैंने आपको बताई है उन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। इससे आपका बेबी भी अच्छा फील करेगा और उसे कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। और फ्रेंड्स, जब भी आप आपके बेबी की पोटी साफ़ कर रही हैं तो उसके लिए वाइप्स का यूज़ करें, और वाइप्स नहीं तो वाइप्स से भी ज़्यादा अच्छी चीज़ होती है कॉटन का कपड़ा। सूती कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं आप, उसे गीला करके आपके बेबी की पोटी को साफ़ कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें कि वो कॉटन का कपड़ा भी अच्छी तरह धुला हुआ होना चाहिए, तभी आप उसे अपनी बेबी के लिए यूज़ करें। अदरवाइज़ अगर आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर लेंगे, ध्यान नहीं रखेंगे, तो आपके बेबी को रैशेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए इस चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.